दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ विगक बॉस सीजन 14 की फुल इंफोर्मेशन शीयर करने वाला हो जैसे एक एपिसोड को बनाने में कितना खर्चा आता है एक एपिसोड से कितनी एर्निंग होती है एक हफ़ते में कितना खर्चा हो जाता है साथ साथ एक हफ़ते में कमाई कितनी होती है बिग बॉस सीजन 14 को बनाने में टोटल कितना खर्चा आएगा और इसके अलावा कमाई कितनी होगी पूरे सीजन में इसके अलावा इस TV शो में काम करने वाले सभी कलाकारों को कितना पेमिंट दिया जा रहा है सल्मान खान को एक हफसे का कितना पेमेंट बलता है पूरे सीजन के लिए सल्मान खान कितना पेमेंट लेने वाले है ऐसे ही बहुत से सवालों के जवाब बहुत सी जानकार या बिग बॉस सीजन 14 की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं वीडियो को पूरा जरूर देगेगा ऐसी ही एंटर्टेनिंग और इंफर्मेटिव वीडियो देखते रहना चाहते हैं तो चैनल को कीजिए सब्सक्राइब साथ में बल आइकन दबाने के बाद ओल नोटिफेकेशन पर क्लिक जरूर करें आपका फेवरेट कंडेस्टेंट कौन सा है कमेंट बॉक्स में बताईए बिग बॉस सीजन 14 कैसा लग रहा है कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा वीडियो को जब से लाइक और शेर जरूर करें बिग बॉस भारतिये टीवी जगत का बहुत ज़्यादा पॉपुलर टीवी रियालिटी शो है जिसके निर्माता है एंडे मॉल स्राइन ग्रूप जो विया कॉम 18 और स्टार इंडिया की मदद से इस शो को बनाते हैं बिग बॉस सीजन 14 साथ अलग-अलग भासाओं में प्रिशारित किया जा रहा है जिसमें से हिंदी टीवी शोर्ट सबसे ज़्यादा पॉपुलर है बिग बॉस के विनर को एक करोड रुपे ऐस जे विनर अमाउट दिया जाएगा बिग बॉस सीजन 14 के कुल एपिसोड की बात करूँ खरचा 30-35 करोड रुपे रहता है और वहीं एक हफ़ते की कुल कमाई करीब 90-120 करोड रुपे तक बहुत जाती है चलिए अब आपको मैं बताने वाला हूँ कि बिग बॉस सीजन 14 में टोटल कितना खरचा होने जा रहा है बिग बॉस सीजन 14 का टोटल खरचा करीब 510-600 करोड के बीच में रहने वाला है कमाई की अगर मैं बात करूँ तो बिग बॉस सीजन 14 से टोटल कमाई 1590-2040 करोड रुपे तक होने वाली है अब आपको बताते हैं कि सलमान खान को एक हफ़ते का कितना पेमेंट मिलता है सलमान खान के अगर बात करें तो सलमान खान को एक हफ़ते का दिया जाता है 20 करोड रुपे और टोटल कितनी अमाउंट सलमान खान को मिलने जा रहा है सीजन 14 के लिए जो नोंने contract sign किया है Big Boss season 14 का पूरे season के लिए वो रहा है करीब 480 करोड रुपे का तो ये तो थी Big Boss से संबंदित कुछ छोटी बड़ी बाते हैं अब आपको बताने जा रहा हैं कि Big Boss में जितने भी contestant हैं उन्हें कितना payment दिया जा रहा है तो बात करते हैं सहजाद देओल से सहजाद देओल एक model है जिने एक हफ़ते का 50,000 रुपे payment दिया गया था उसके बात करते हैं जान कुमार सानू जान कुमार सानू सिंगर कुमार सानू के बेटे हैं जो खुद भी एक musician है उन्हें एक हफ़ते का payment दिया जाता है असी हजार रुपे इसके बाद बात करते हैं राहूल वैत्या की जो एक सिंगर है और इंडि utilizz clinician 1 के फिस्ट ररनर अब भी रह चुके हैं। उन्हें एक हफते का दिया जाता है एक लाख रुपे इसके बाद बात करते हैं Nikki Tamboli की Nikki Tamboli South Movies की एकarin एक आचटर है जो एक लाख बीच हजार रुपे एक हफते का पेमेंट गैन डिया जाता है इसके बाद लिश्ट में आते हैं पवित्रा पुनिया जो एक model और टीवी एक्टरेस भी हैं जिन्होंने लव यू जिन्दगी, Split Slap Season 3 और Nagin 3 में भी काम किया है इन्हें एक हफते का payment दिया जाता है एक लाख पच्चास हजार रुपे बात करते हैं अभिनव शुकला की जिन्हें तेड़ लाख रुपे एक हफसे का payment दिया जाता है अभिनव शुकला model और टीवी एक्टर हैं जो दिया और बाती, सिलसिले बदलते, रिस्तों के में भी काम कर चुके हैं अभिनव शुकला कुछ फिल्मों में भी काम कर चुके हैं इस लिस्ट में आगे आते हैं इजाज खान जी हाँ, अजाज खान एक बहुत ही पुराने फेमस टीवी एक्टर रह चुके हैं जो काव्यांजली जैसे फेमस टीवी सीरियल में भी काम कर चुके हैं इन्हें एक हफ़ते का payment दिया जाता है लिस्ट में आगे राती है सारा गुर्पाल सारा गुर्पाल एक सिंगर और एक्टर भी हैं इन्हें एक हफ़ते का payment दिया जाता है दो लाख रुपे बिग बॉस सीजन 14 के कंटेस्टेंट लिस्ट में आगे आती हैं जैसमीन बसीन जैसमीन बसीन एक एक्टर है जो टसने इस्क दिल से दिल तक जैसे बड़े बड़े टीवी सीरियल में काम कर चुकी है उन्हें बिग बॉस सीजन 14 में एक हफ़ते के लिए payment दिया जाता है तीन लाख रुपे बिग बॉस सीजन 14 की सबसे हाइस्ट पेड रुबीना दिलेक जिन्हें बिग बॉस सीजन 14 में एक हफ़ते के लिए पांच लाख रुपे payment दिया जाता है जो एक टीवी एक्टरेस हैं छोटी बहु शक्ती अस्तित्व के एहसास की जैसे बड़े बड़े सीरियल में काम कर चुकी है इसके अलावा कुछ सीनियर्स जो बिग बॉस के पुराने सीजन्स में आये हैं उन्हें भी इस बिग बॉस सीजन 14 में एंट्री मिली जो तीन हफ़ते तक बिग बॉस सीजन 14 में जमे रहे उनमें से हैं सिदार्थ सुकला जिने 32 लाख रुपे पेमिंट एक हफ़ते का दिया गया और टोटल वो यहां से कमा गए करीब 96 लाख रुपे है हिना खान जिनने एक हफ़ते का 25 लाख रूपय दिया गया था और तीन हफ़ते यहां रुकने के बाद 75 लाख रूपय पेमिंट लेकर गई बात करते हैं गोहर खान की जिनने एक हफ़ते का 20 लाख रूपय पेमिंट दिया गया